दोस्तों, मुंबई की टीम हैदराबाद से हारते ही Points Table में पूरी तरह नीचे खिसक गई और दोस्तों IPL 2024 का पूरा Points Table एक के बाद एक पूरी तरह बदल गया। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि आईपीएल का आठवां मैच हैदराबाद और मुंबई के बीच खेले जाने के बाद आईपीएल के Points Table में क्या बड़े बदलाव हो चुके हैं। जहां दोस्तों आईपीएल का सबसे बड़ा टोटल इस मुकाबले में बन गया है, जहां इस मुकाबले में हैदराबाद की टीम ने 277 रन बनाकर आईपीएल का सबसे बड़ा स्कोर बना डाला। इसके जवाब में मुंबई की टीम 246 रन बना पाई और इस मैच को हैदराबाद ने 31 रनों के अंतर से जीतकर इस मैच को आराम से जीत लिया। लेकिन इस जीत के बाद दोस्तों Points Table पूरी तरह बदल चुका है। तो आइए दोस्तों जानते हैं इस समय Points Table में सबसे नीचे कौन है। तो फिर इस समय सबसे नीचे Points Table में लखनऊ की टीम है। दोस्तों लखनऊ ने एक मैच खेला है और उनकी नेट रन रेट सबसे बेकार है और इस वजह से वो सबसे नीचे है। तो नौवें नंबर पर मुंबई की टीम आ चुकी है, जहां दोस्तों मुंबई की टीम ने अपने दोनों के दोनों मैच हार गई है और उनकी नेट रन रेट भी अब बेहद ही खराब हो चुकी है। तो दोस्तों आठवें नंबर पर दिल्ली है, जहां दोस्तों दिल्ली की टीम भी अपना पहला मैच हारी थी और उनकी नेट रन रेट भी बेहद ही खराब है। तो सातवें नंबर पर Gujarat Titans है। दोस्तों गुजरात ने दो में से एक मैच जीता है और एक मैच हारा है और इस वजह से उनके दो पॉइंट है और उनकी नेट रन रेट अभी तक इस आईपीएल में सबसे बेकार है। तो दोस्तों छठे नंबर पर Rcb की टीम है। दोस्तों Rcb ने दो में से एक मैच जीता है और एक मैच हारा है और दोस्तों उनके दो पॉइंट है और उनकी नेट रन रेट भी माइनस में चल रही है। तो दोस्तों पांचवें नंबर पर Punjab Kings है। दोस्तों पंजाब ने दो मैच खेले हैं और उन्हें एक में जीत तो एक में हार मिली है और उनकी नेट रन रेट भी प्लस में चल रही है और उनके दो पॉइंट है। तो दोस्तों चौथे नंबर पर Kkr है। दोस्तों कोलकाता ने एक मुकाबले में से दोस्तों कोलकाता ने अब तक एक मैच जीता है और उन्हें इस मैच में जीत हाथ लगी थी और उनके दो पॉइंट है और उनकी नेट रन रेट भी प्लस में चल रही है। तो दोस्तों तीसरे नंबर पर हैदराबाद पहुंच चुकी है, जहां दोस्तों हैदराबाद ने आज शानदार जीत दर्ज करते हुए इस आईपीएल में दो मुकाबले खेल लिए हैं, उसमें से एक में जीत तो एक, एक में उन्हें हार मिली है और उनके दो पॉइंट है और उनकी नेट रन रेट भी पॉजिटिव में आ चुकी है। तो दोस्तों इस समय दूसरे नंबर पर राजस्थान की टीम है। दोस्तों राजस्थान ने एक मुकाबला खेला है और उस मैच में उन्हें बड़ी जीत हाथ लगी थी, इस वजह से उनकी नेट रन रेट भी काफ़ी अच्छी है और उनके दो पॉइंट है। तो दोस्तों इस समय IPL Points Table में सबसे ऊपर चेन्नई की टीम है। दोस्तों चेन्नई ने दो मुकाबले खेले थे और उन्हें दोनों के दोनों मैचों में जीत हाथ लगी है और उनके चार पॉइंट होने के साथ साथ उनकी नेट रन रेट इस आईपीएल में अब तक सबसे बेहतरीन है। ऐसे में दोस्तों आईपीएल का Points Table आठ मैच हो जाने के बाद कुछ इस तरह है। ऐसे में दोस्तों इस आईपीएल में आपकी फेवरेट टीम कौन सी है, आप अपनी कीमती राय में नीचे कमेंट में जरूर बताएं।